दोस्तों, आपके लिए अच्छी जानकारी ये है कि कल हमने एक वीडियो डाली थी कि HSSC के पास जो डिपार्टमेंट है वो यानी कि जो वैकेंट पोस्ट हैं उनके बारे में जानकारी नहीं दे रहे हैं। बार बार रिक्वेस्ट की जाती है HSSC की तरफ से, लेकिन आज मैं आपके लिए राहत भरी खबर ये लेकर आया हूँ कि काफ़ी हद तक जो डाटा है वो HSSC के पास पहुँच गया है। उम्मीद यही करते हैं कि ये जो भर्ती आपकी प्रक्रिया वो जल्दी स्टार्ट हो जाए। लेकिन हमने आपको ये भी बोला है कि साथ के साथ आने वाले समय में यानी कि आज, कल और उससे अगले दिन अगर नोटिफिकेशन जारी होता है तो जून में ही एग्जाम है और चांस भी ज़्यादा है नोटिफिकेशन के। बाकी भाई अगर नहीं होता है तो फिर हम नहीं कह सकते कि जून में आपका एग्जाम होगा। कल भी हमने इसके ऊपर एक वीडियो डाली है और फिर नहीं पता भाई एग्जाम कब होगा, होगा या नहीं होगा, कब होगा, कोई गारंटी नहीं है इस बात की। लेकिन फ़िलहाल जो जानकारी थी, राहत भरी खबर यही है कि कुछ यानी काफ़ी हद तक डाटा आया है और उम्मीद है कि अच्छी खबर है कहीं ना कहीं जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो इस सेशन को हम आगे बढ़ाते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, तो आप सभी इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहें। निम्नलिखित में से हरिदास किसकी एक प्रमुख रचना है? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा तो ये बाल मुकुंद गुप्त के, इनकी बहुत सारी रचना है। एक तो हिंद बंगवासी है, हिंदुस्तान है, भारत मित्र, भारत प्रताप है, कोहिनूर है। तो ये सारी किसकी हैं? तो ये सभी किसके? बाल मुकुंद गुप्त की है। गुडियानी ये रेवाड़ी से इनका संबंध है। तो ध्यान रखना, बी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। चार से पाँचवें वर्ष की शताब्दी के रॉक शिलालेख कहाँ से मिले? यानी कि चौथी और पाँचवीं शताब्दी के रॉक शिलालेख हैं, तो ये कहाँ से मिले हैं, किस जिले से मिले हैं? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा तो ये आपके भिवानी से मिले हैं। और भिवानी यानी कि तोशाम में ही हरियाणा का सबसे प्राचीन विष्णु भगवान का मंदिर है। तोशाम सबसे धनी पंचायत है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर बनेगा। माउंटेन क्वेल पर्यटक स्थल हरियाणा के किस जिले में? कहीं ना कहीं अच्छा क्वेश्चन है, तो इसका जो राइट आंसर बनेगा ये पर्यटक स्थल आपका कहाँ पर है? पंचकुला में है। कहाँ पर है? पंचकुला में है। पंचकुला में ही मोरनी की पहाड़ियाँ, शिवालिक पहाड़ी क्षेत्र है, वहीं पर सबसे ऊंचा स्थान करो जिसकी ऊंचाई 1514 मीटर है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर बनेगा। नौजवान भारत सभा की स्थापना राधा कृष्ण वर्मा के द्वारा भिवानी में कब की गई? तो बिल्कुल अच्छा, किसके द्वारा की गई है? राधा कृष्ण वर्मा के द्वारा। कौन सी सभा है? नौजवान सभा है। और ये कब की गई? तो 1920 में। तो ध्यान रखना, सभा का नाम पूछ सकता है, किसके द्वारा, कब और कहां पर, सारी जानकारी हमने आपको दी गई है इस वीडियो में। तो भिवानी रहेगा 1920, यानी कि डी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। पालतू पशु प्रशिक्षण चिकित्सालय हरियाणा में कहाँ पर है? तो ये पालतू जो पशु प्रशिक्षण चिकित्सालय हरियाणा में कहाँ पर है? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा तो ये आपका है पंचकुला में। कहाँ पर है? पंचकुला में है।
बारह दरवाजे और पांच बाजार वाला शहर किसे कहते हैं? तो बारह दरवाजे हैं, पांच बाजार वाला शहर किसे कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा तो ये है भिवानी। और भिवानी यानी कि इसकी स्थापना भिवानी यानी कि राजा नीम और उसकी धर्मपत्नी के नाम पर की गई है। और चौदहवीं शताब्दी में इसकी स्थापना हुई। अम्बाला में भी चौदहवीं शताब्दी में यानी कि अम्बाला की भी चौदहवीं शताब्दी में स्थापना हुई है। तो ये दो जिले आपको ध्यान रखना, तो डी बिल्कुल राइट है। सौर ऊर्जा उत्पादन करने वाला हरियाणा का प्रथम कौन सा गांव है भाई? सौर ऊर्जा उत्पादन करने वाला हरियाणा का प्रथम गांव कौन सा है? तो इसका है नांदा। कौन सा रहेगा? नांदा है। और ये एक मेगावाट यानी एक मेगावाट यानी कि ऊर्जा का उत्पादन करता है। तो आपको ध्यान रखना नांदा आपका कहाँ पर है? चरखी दादरी में। तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। निम्नलिखित में से खोटा बेटा किसकी एक प्रमुख कहानी या रचना है? क्या है? खोटा बेटा है। तो ये किसकी एक प्रमुख कहानी या रचना है? चार ऑप्शन आपके पास में है, कहीं ना कहीं एक अच्छा क्वेश्चन है। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि हमें ऐसे ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन चाहिए तो मैं आपको एक ही बार बताऊंगा इस वीडियो में, साढ़े तेरह सौ प्लस क्वेश्चन हरियाणा जी के, एक भी आसान क्वेश्चन नहीं है। पच्चीस से तीस परसेंट हरियाणा जी के आएगी Cet exam में। साथ में दो हज़ार बीस की हरियाणा की करंट अफेयर फुल कंप्लीट मिलेगी। इक्कीस की आपको तब तक मिलेगी जब तक आपका एग्जाम होगा। आगे एग्जाम आपका एक महीने बाद हो, दो महीने बाद हो, आपको उसका कोई चार्ज नहीं देना है। साथ में एग्रीकल्चर एनिमल के प्रैक्टिस सेट आपको फ्री दिए जाएंगे। ढाई सौ प्लस क्वेश्चन वो हैं, साढ़े तेरह सौ प्लस क्वेश्चन वो हैं। और करंट अफेयर यानी कि दो हज़ार बीस की भी, इक्कीस की भी और सेंटर की दो हज़ार इक्कीस की फुल कंप्लीट करंट मिलेगी। ये नंबर आपके सामने है, केवल आपको निन्यानवे रुपये पे करना है और ज़्यादा फीस नहीं भाई। आगे आपकी मर्जी, आपका मन करे तो ज्वाइन करे, वरना भाई कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इतना कहूँगा कि इस डाटा से बहुत सारे युवाओं ने नौकरी प्राप्त की है, आगे आपकी मर्जी है। तो इसका जो राइट आंसर बनेगा विशंभरनाथ कौशिक। ये कहाँ से हैं? तो ये आपके हैं अम्बाला से। इनकी बहुत सारी यानी कि कहानी है या रचना है, मैं आपको बताता हूँ। एक तो है जीत महार, प्रतिशोध, गल्प मंदिर, ये सभी किसकी हैं? तो ये आपकी विशंभरनाथ कौशिक की हैं, तो आपको ध्यान रखना है। और पेरिस का नृत्य है, तो ए बिल्कुल इसका राइट है। चांद मासिक पत्रिका भी इसी की है, तो ए बिल्कुल इसका राइट है। सर छोटू राम को राय बहादुर की उपाधि कब दी गई? ये दो व्यक्ति है जिन्हें राय बहादुर की उपाधि दी गई है। एक तो सर छोटू राम को दी गई, इनका संबंध गढ़ी सापला रोहतक से, इन्हें उन्नीस सौ सत्ताईस में दी गई। एक लाला मुरलीधर को भी राय बहादुर की उपाधि दी थी अंग्रेजों के द्वारा, तो ये भी आपको ध्यान रखना। कई बार ऐसा होता है कि ऑप्शन में छोटू राम ना मिलेगा तो आपको सीधा लाला मुरलीधर भी मिल सकता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर बनेगा। जैन जागरण के अग्रदूत से किसका संबंध है? तो अच्छा क्वेश्चन है, मैं इसलिए कहता हूं कि आप इस चैनल के साथ जुड़े रहें, कहीं ना कहीं अच्छे लेवल की तैयारी आप कर सकते हैं। इसका जो राइट आंसर बनेगा तो ये है अयोध्या प्रसाद गोलिया। ये क्या करते हैं? एक शायर हैं और इनका संबंध कहाँ से? गुरुग्राम से है। जिन खोजा तीन पाई है, इनकी एक प्रमुख शायरी है, तो ये भी आपको ध्यान रखना जो एग्जाम में बार बार रिपीट होती है। किस स्थान पर एक संगीत भवन का नाम पंडित जसराज ऑडिटोरियम रखा गया? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, किसके नाम पर है? पंडित जसराज के नाम पर है। तो कहाँ पर ये रखा गया है? तो अमेरिका, अमेरिका का न्यूयॉर्क रहेगा, आपको ध्यान रखना। ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है, करंट का क्वेश्चन था। हरियाणा में कृषि ट्रेनिंग संस्थान कहाँ पर है? बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, हरियाणा में कृषि ट्रेनिंग संस्थान कहाँ पर है? इसका जो राइट आंसर बनेगा तो ये आपका है जींद में, हरियाणा का हृदय जींद, जींद का हृदय रानी का तालाब। कबड्डी अकादमी हरियाणा के किस जिले में है? तो बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, तो इसका जो राइट आंसर बनेगा तो ये भी आपकी कहाँ पर है? तो जींद में, आपको ध्यान रखना है। हरियाणा का प्रथम स्टील गुरुद्वारा कहाँ पर बनाया जाएगा? तो ये देश का और हरियाणा का दोनों का पहला स्टील गुरुद्वारा है, तो ये कहाँ पर बनाया जाएगा? तो इसका राइट बनेगा ये कैथल में स्थापित किया जा रहा है। गुरुद्वारे सबसे ज़्यादा रियल में देखें तो अम्बाला में है, लेकिन गुरुद्वारों का शहर कौन सा है? कैथल है, ध्यान रखना। निम्नलिखित में से किस स्थान पर क्षेत्रीय अभिलेखागार है? तो यानी कि क्षेत्रीय अभिलेखागार कहाँ पर है? तो मैं आपको बता दूं दो हैं भाई, दो हैं, कहाँ कहाँ पर है? एक तो आपका हिसार में है, दूसरा आपका अम्बाला में है। ध्यान रखना दोनों में से कोई सा भी एग्जाम में बन सकता है, तो सी बिल्कुल इसका राइट है। हरियाणा में पर्यावरण न्यायालय की संख्या कितनी है? तो अच्छा क्वेश्चन है, पर्यावरण न्यायालय, तो इसका जो राइट आंसर बनेगा दो है, और उन्नीस सौ सत्तानवे में इनकी स्थापना हुई है। तो पहला पर्यावरण न्यायालय यानी कि फरीदाबाद, दूसरा आप हमें कमेंट करके बताएंगे, और अस्थायी पर्यावरण न्यायालय आपका कहाँ पर है? करनाल में है, तो ध्यान रखना भाई, ठीक है। तो दूसरा आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखते हैं। तो अस्सीगढ़ या असीर या असीगढ़ के किले को राष्ट्रीय स्मारक कब घोषित किया गया? असीगढ़ का किला यानी कि हासी के कला यानी कि कहाँ पर है? ये आपका हिसार में। तो इसे कब संरक्षित या राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया? उन्नीस सौ तिहत्तर में। जैसे शेख तैयब का जिसे उन्नीस सौ चौंसठ में घोषित किया गया, शेख तैयब के मकबरे को जो कैथल में उसे उन्नीस सौ चौंसठ में घोषित किया गया, और उन्नीस सौ चौंसठ में विंटेज कार रैली निकाली गई, और ऐसे ही उन्नीस सौ अट्ठानवे में शेख चिल्ली का मकबरा उसे राष्ट्रीय संरक्षित घोषित किया गया। तो इसका बी बिल्कुल राइट आंसर है। हरियाणा का प्रथम वार्षिक समाचार पत्र कौन सा है? वार्षिक समाचार पत्र कौन सा है? रंगीला मुसाफिर है। किसने निकाला है? प्यारेलाल ने निकाला है। कब निकाला है? उन्नीस सौ पचास में, और हिसार से इसका संबंध रहेगा, ध्यान रखना भाई, ठीक है। तो दोस्तों एक छोटा सा सेशन था, अठारह क्वेश्चन थे इस वीडियो में, और ये जो दैनिक हरिभूमि है ये आपका उन्नीस यानी कि दैनिक हरिभूमि कैप्टन अभिमन्यु के द्वारा निकाला गया, तो ध्यान रखना रोहतक से इसका प्रकाशन हुआ था पाँच सितंबर उन्नीस सौ छियानवे। तो झज्जर भी एक समाचार पत्र है, और जैन प्रकाश जियालाल जैन का आप सभी जानते हैं। तो दोस्तों एक छोटा सा सेशन था, अगर आपको रियल वीडियो, वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक और शेयर करें, और जो नए साथी चैनल को सब्सक्राइब करें, हम आपके लिए प्रयास करते रहेंगे। फिर से मैं आपसे एक ही बात बोलूँगा, दो तीन दिन में अगर आता है नोटिफिकेशन तो आपका एग्जाम हो जाएगा भाई, आगे नहीं वरना कुछ भी नहीं हम कह सकते हैं। तो आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।